अमेरिका के सिलिकॉन वैली में मार्च 2017 की एक शाम दो लोगों ने खाना खाया और एक कंपनी को खोखला करने की इबारत लिख डाली। जी हम बात कर रहे हैं ऐपल और गूगल के सीईओ के Tamarine नाम के एक महंगे से वियतनामी रेस्टोरेंट में हुए प्राइवेट डिनर की। अगली सुबह यह खबर अमेरिका से लेकर दुनिया भर के अखबारों की सुर्खियां बनी। अब ये तो तय था कि एप्पल के सीईओ Tim Cook और गूगल के सीईओ Sundar Pichai ने बिना वजह ही तो गलबहियां डालकर डिनर नहीं किया होगा, क्योंकि उस शाम दोनों दिग्गजों ने टेक जगत के इतिहास में सबसे लाभदायक सौदे को रिन्यू किया, जिसका असर आज दिखाई दे रहा है, वो भी एक तीसरी दिग्गज कंपनी Facebook पर। मशहूर लेखक स्टीव सिम्स ने भी अपने इंस्टा अकाउंट पर उसी दिन दोनों की फोटो शेयर करते हुए लिखा था, आप जानते हैं अच्छा रेस्टोरेंट है जब Tim Cook और Sundar Pichai एक ही जगह पर हों। कहानी भले ही फिल्मी लगी लेकिन पूरी तरह से सच है। जय और वीरू टाइप यानी कि एप्पल और गूगल, इस सौदे से किसको हुआ फायदा और गब्बर की तरह किसको हो रहा है तगड़ा नुकसान, आपके सारे सवालों के जवाब हम आपको देंगे। गूगल, एप्पल, Facebook, सैमसंग ये सब टेक जगत की दिग्गज कंपनियां हैं, ये बात किसी से छिपी नहीं है। दिग्गज कितनी ही हो लेकिन कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ना बंद नहीं करती। कभी एक किसी पर केस करता है, कभी दूसरा अपने नुकसान के लिए किसी तीसरे को जिम्मेदार ठहराता है। आपको याद होगा जैसे कुछ महीने पहले जब मेटा के एक्टिव यूजर्स कम हुए और जेब पर तगड़ा झटका लगा तो उसने Tiktok के साथ एप्पल की प्राइवेसी पॉलिसी को भी कसूरवार ठहराया। मेटा फॉर्मरली Facebook, उसके chief finance officer David Weiner ने एप्पल और गूगल के बीच साठगांठ होने का आरोप भी लगा दिया। बोले कि गूगल को ट्रैक करने की इजाजत होने से टारगेटेड एडवर्टाइजिंग में मदद मिलती है। अभी कुछ दिन पहले मेटा ने यही राग अलापते हुए कहा कि वो नई भर्तियां नहीं कर रहे, कारण वही एप्पल का ऐप ट्रैकिंग ट्रांसपेरेंसी फ्रेमवर्क। अब इस बात में सच्चाई तो है लेकिन एप्पल की प्राइवेसी पॉलिसी वाले फ्रेमवर्क से गूगल बाबा बाहर हैं। ऐप ट्रैकिंग ट्रांसपेरेंसी फ्रेमवर्क के बारे में हमने आपको विस्तार से बताया, लेकिन आपकी जानकारी में शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से फिर से बता देते हैं। एप्पल ने पिछले साल अप्रैल में एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट 14.5 पुश किया। नए अपडेट के मुताबिक ऐप डेवलपर को इस बात के लिए फोर्स किया गया कि वो एक पॉपअप के जरिए यूजर से परमिशन लें कि वो उनकी गतिविधि ट्रैक कर सकते हैं या नहीं। अब आईफोन यूजर्स कोई भी नया ऐप डाउनलोड करते हैं तो उन्हें पॉपअप भेजकर एक्टिविटी ट्रैक करने की इजाजत भी लेनी होगी। एक बात ध्यान रखिए कि इजाजत देना या नहीं देना सिर्फ यूजर के हाथ में है। दो विकल्प होते हैं, उनमें से एक को चुनना होता है। आईफोन यूजर्स खुद भी एक्टिविटी ट्रैकिंग के इस फीचर को इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए उनको सेटिंग्स में प्राइवेसी के अंदर ऑप्शन मिलता है। यहाँ तय किया जा सकता है कि कौन सा ऐप ट्रैक करेगा और कौन सा नहीं।
ये तो हुई ऐपल की बात, लेकिन गूगल खुद अपने प्लेटफॉर्म मतलब एंड्रॉयड पर भी Facebook की खटिया खड़ी करने का कोई मौका नहीं छोड़ रहा है। एंड्रॉयड 12 से एडवर्टाइजिंग आईडी डिलीट करने का फीचर जुड़ गया है। एक बार आपने एडवर्टाइजिंग आईडी डिलीट मारी नहीं कि ऐप्स को आपकी पसंद और नापसंद का पता चलने में बहुत दिक्कत होने लगेगी। नतीजा वो टारगेट एडवर्टाइजिंग नहीं कर पाएंगे। इतना काफ़ी नहीं था कि अब एंड्रॉयड 13 के साथ कुछ ऐसे फीचर आने वाले हैं जो यूज़र ट्रैकिंग पर और लगाम लगाएंगे। उदाहरण के लिए अगर किसी ऐप के पास आपकी निजी जानकारी को एक्सेस करने की इजाज़त है और कुछ दिनों के बाद उसकी ज़रूरत नहीं, तो वो इजाज़त अपने आप ही ख़त्म हो जाएगी। एक शब्द में कहें तो यूज़र की निजता पर दोनों दिग्गज कंपनियां खूब काम करती दिखाई दे रही हैं। सवाल ये है, इन दो दिग्गज कंपनियों की इस दोस्ती का असर किस पर पड़ रहा है? शायद आप समझ गए होंगे, नहीं समझे तो हम आपको फिर से बता देते हैं। Facebook पर सबको पता है कि Facebook का रेवेन्यू मॉडल क्या है और ऐसे में जब दो दिग्गज कंपनियां यूजर के व्यवहार, उसकी पसंद और नापसंद का ब्यौरा Facebook और कई दूसरे डेवलपर्स से साझा नहीं करेंगे तो जाहिर है उनके तो करोड़ों डूब जाएंगे। लेकिन सवाल ये भी है कि गूगल और ऐपल की दोस्ती सच में है या फिर कुछ और ही खिचड़ी पक रही है। टेक वर्ल्ड के कई एक्सपर्ट्स का कहना है कि हकीकत में ये दोस्ती सिर्फ दिखाने के लिए है। अंग्रेजी में इसको फ्रेनेमीज कहा जाता है। आसान भाषा में समझे तो एक तरफ तो ये कंपनियां यूजर्स को अपने साथ जोड़ने के लिए गला काट प्रतिस्पर्धा करती हैं, दूसरी तरफ दरवाजे के पीछे से अरबों डॉलर की पार्टनरशिप करती हैं। इधर भी ऐसा ही है, गूगल अपनी दोस्ती के लिए ऐपल को अरबों रुपए अदा करता है। झटका लगा, लेकिन ये सच है और इसकी नींव काफी पहले डल गई थी और परवान चढ़ी 2017 में जब गूगल बना डिफॉल्ट सर्च इंजन ऐपल के प्रोडक्ट्स पर। द वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक गूगल के सीईओ जब ऐपल के बोर्ड में शामिल थे तब इस दोस्ती का पौधा रोपा गया था। आगे बढ़ने से पहले समझना जरूरी है कि आखिर गूगल पैसे किस बात के देता है। दरअसल गूगल ऐपल के सभी उत्पादों जैसे आईफोन, आईपैड, मैकबुक पर डिफॉल्ट सर्च इंजन होता है। बोले तो जब आप किसी ऐप पर कुछ सर्च करते हैं, सफारी पर कुछ ब्राउजिंग करते हैं, तो सर्च लिंक खुलता है सीधे गूगल पर। यकीन नहीं होता तो एक बार करके देख लीजिए। अब इससे क्या होगा वो आपको अच्छे से पता है, रकम भी कोई मामूली नहीं है। वैसे तो दोनों दिग्गज कभी इसके बारे में नहीं बोलते, लेकिन खबरों की माने तो गूगल हर साल 8 से 12 बिलियन डॉलर मतलब बासठ हजार करोड़ रुपए भुगतान करता है ऐपल को। और Facebook क्या देता है? एक धेला नहीं। तो जाहिर सी बात है कि ऐप ट्रैकिंग ट्रांसपेरेंसी फ्रेमवर्क से तो गूगल बाबा बाहर ही रहेंगे। एक कहावत है, दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। Facebook की दुश्मनी तो दोनों कंपनियों से कैसी है उसके कई उदाहरण आपको मिल जाएंगे। गूगल ने उठाया इसका फायदा और जा बैठा ऐपल की गोद में। एंड्रॉयड तो उसका खुद का बच्चा है तो दिक्कत ही नहीं। कहने का मतलब लगता तो यही है कि टेक जगत के दोनों दिग्गज मिलकर Facebook की किताब बंद करने पर तुले हैं। जाते जाते आपको ये भी बताते चलते हैं कि जब तक ये वीडियो बनाई गई थी, ऐपल ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी का एक बार फिर से ढिंढोरा पीटना शुरू कर दिया है। माने एक कैंपेन शुरू किया है जिसने इंटरनेट पर गदर काट दी है। आपके लिए तमाम जानकारी इकट्ठा की है हमारे साथी सूर्यकांत ने। मेरा नाम है दिव्यांशी, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।